दोस्तो आप पहुच गया हैं चेस को step by step सीखने की जर्नी में चेस में कुछ सीखने से पहले यह बहुत important है कि at least हमें सारे pieces के नाम तो पता हो हेलो दोस्तो मेरा नाम है राहूल और आप देख रहे हैं चेस ट्यूटर दोस्तो सबसे पहले हम चेस के pieces के नाम सीखेंगे दोस्तो जैसा कि आपको पता होगा इस piece का नाम बताओ इसे generally हम राजा कहते हैं पर हम इसे king pronounce करेंगे अब हमारे सामने आ रहा है second piece तो यह है रानी वजीर आपने सुना होगा लेकिन हम चेस की language में इसे queen pronounce करेंगे अब आपके सामने जो piece आ रहा है उसे आपने सुना होगा हाथ ही कहते हैं चेस की language में इसे rook कहते हैं नेक्स्ट पीस जो आपके सामने प्रेजेंट हो रहा है इसे आपने उन्ट सुना होगा पर चेस की language में इसे हम bishop कहेंगे अब जो piece आपके सामने आ रहा है वो तो famous है घोड़ा चेस की language में इसे हम knight कहेंगे ये जो piece है चेस में सबसे छोटा है प्यादा सैनिक चेस की language में इसे हम pawn कहेंगे तो दोस्तों आज का ये वीडियो यहीं पर खतम होता है हमारा नेक्स वीडियो चेस की pieces को कैसे अरेंज करते हैं इस topic पर आने वाला है और वो भी बहुत interesting होगा अगर आप इस channel पर नए हो तो जरूर सबस्क्राइब करें और bell icon को दबाए latest chest videos सबसे पहले देखने के लिए